नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। अखिल गोगोई को एनआईए अदालत ने यूएपीए के सभी आरोपों से किया बरी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड हड़ताल के ऐलान के दो दिन बाद ही केंद्र लाई आवश्यक सेवा अध्यादेश, रक्षा कर्मचारियों की हड़ताल पर रोक। वेतन आदि की मांगों को लेकर स्टील कर्मचारियों की हड़ताल सफल। कश्मीर, यूएपीए का इल्जाम खारिज, गुजरात जेल में 12 साल से कैद बशीर रिहा। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में अड़तालीस नए मामले, आज फिर 1000 से ज्यादा मरीजों की मौत। असम शिवसागर से विधायक और सामाजिक कार्यकर्ता अखिल गोगोई को बृहस्पतिवार को जेल से रिहा किया जा सकता है। एक विशेष एनआईए अदालत ने उन्हें और उनके तीन साथियों को दिसंबर 2019 में असम में संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ हिंसक आंदोलन में कथित भूमिका के लिए यूएपीए के तहत सभी आरोपों से बरी कर दिया गया। गोगोई और उनके साथी गैर कानूनी गतिविधियां कानून उन्नीस सौ सड़सठ के तहत दो मामलों में आरोपी थे। निर्दलीय विधायक और उनके दो अन्य साथियों को पहले मामले में 22 जून को आरोपों से मुक्त कर दिया गया था। एनआईए के विशेष न्यायाधीश प्रांजल दास ने चांदमारी मामले के संबंध में गोगोई और उनके तीन साथियों धीरजा कुंवर, मानस कुंवर और बिट्टू सोनोवाल पर आरोप तय नहीं किए। इस मामले में उन पर माओवादियों से संबंध रखने का आरोप था। एनआईए हिंसक प्रदर्शनों में गोगोई और उनके साथियों की कथित भूमिका से संबंधित दोनों मामलों की जांच कर रही थी। ये मामले पहले चांदमारी और चाबुआ पुलिस थानों में दर्ज किए गए थे। अदालत द्वारा जेल को रिहाई के आदेश जारी किए जाने के बाद गोगोई को बृहस्पतिवार को ही रिहा करने की संभावना है। बुधवार को centre of Indian trade union और steel workers federation of India ने मंत्रालय प्रशासन के मनमाने रवैये के खिलाफ स्टील कर्मचारियों को एक सफल हड़ताल करने पर बधाई दी। मंत्रालय और प्रशासन ने लगातार कर्मचारियों की मांगों को नजरअंदाज किया है। 29 जून को विशाखापट्टनम स्टील प्लांट के कर्मचारियों की ने एक बड़ी हड़ताल की। Steel authority of India limited यानी सेल के प्लांट और माइन के कर्मचारियों ने अगले दिन भी हड़ताल की। कर्मचारी लंबे समय से अस्थायी और अस्थायी दोनों कर्मचारियों के वेतन बढ़ाए जाने की मांग कर रहे हैं। हर स्टील प्लांट, माइन और उद्योग पर 70 से पंचानवे प्रतिशत कर्मचारी इस हड़ताल में शामिल हुए। हड़ताल में शामिल हुए कर्मचारियों की कुल संख्या डेढ़ लाख रही। मजदूर संगठनों की यह मांग भी थी कि महामारी के दौरान काम करते हुए जिन कर्मचारियों की मौत हुई, उनके परिजनों को मुआवजा और नौकरी दी जाए। इसके साथ ही स्टील क्षेत्र में निजीकरण के खिलाफ भी कर्मचारियों ने पुरजोर आवाज उठाई।
आतंक के मामले में गुजरात की जेल में 12 साल की कैद के बाद बशीर अहमद बाबा, उम्र 44 साल, को रिहा कर दिए गए हैं। उन पर गैर कानूनी गतिविधियाँ रोकथाम अधिनियम के तहत लगाए गए सभी आरोपों को अब खारिज कर दिया गया है, जिसके बाद वे अपने परिवार के साथ घर लौट आए हैं। बशीर और उनका परिवार उनके बेगुनाह साबित हो जाने से काफी खुश है। हालाँकि इसमें एक दशक से भी अधिक समय बर्बाद हो गया।
मेरे ऊपर अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट का केस था। मैं यहाँ से अहमदाबाद ट्रेनिंग के लिए गया था, तो वहाँ पे मैं ट्वेंटी सिक्स फरवरी की रात को एटीएस ने गिरफ़्तार किया। फिर फोर्टीन मार्च को मीडिया के सामने पेश किया, तो इस तरह उन्होंने मेरे ऊपर ये केस बनाया। आज बारह साल के बाद मुझे कोर्ट ने रिहा किया। और चूँकि जेल अपने अंदर एक कैद खाना जो होता है, बहरहाल अच्छी जगह नहीं है, मगर मैं घर से बाहर था और मेरे लिए अच्छा यही था कि मैं किसी एक्टिविटी में अपने आप को रखूँ, तो मैंने अपने आप को स्टडी में रखा, स्टडी की वहाँ पे। और चूँकि अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से थोड़ा अचीव भी किया, मैंने पीजीज़ भी की।
ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के निगमीकरण के खिलाफ रक्षा कर्मचारियों संघों ने दो दिन पहले ही 26 जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल का ऐलान किया था। आज केंद्र सरकार ने आवश्यक सेवा अध्यादेश लागू करते हुए खुद को ही यह अधिकार दे दिए हैं कि रक्षा कर्मचारियों द्वारा हड़ताल करने पर वह उन पर कार्रवाई कर सकती है। यह अध्यादेश रक्षा संबंधी आवश्यक सेवाओं से शामिल कर्मियों के हड़ताल एवं किसी भी तरह के विरोध प्रदर्शन करने पर रोक लगाता है। एक राजपत्रित अधिसूचना के मुताबिक रक्षा उपकरण के उत्पादन, सेवा और संचालन में शामिल कर्मचारियों या सेना से जुड़े किसी भी औद्योगिक प्रतिष्ठान के उत्पादन में शामिल कर्मचारियों के साथ ही रक्षा उत्पादों की मरम्मत और रख-रखाव में कार्यरत कर्मचारी अध्यादेश के दायरे में आ जाएँगे। आपको बता दें कि सरकार द्वारा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के निगमीकरण का फैसला लिया गया, जिसका रक्षा संगठन और कर्मचारी विरोध कर रहे हैं। इसी के तहत संगठनों ने 26 जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल करने का ऐलान किया है। कर्मचारियों का कहना है कि यह निगमीकरण दरअसल निजीकरण के लिए किया जा रहा है। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 1 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के अड़तालीस हज़ार सात सौ छियासी नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से फिर से 1000 से ज़्यादा यानी 1005 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित इकसठ हज़ार पाँच सौ।
मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 13,807 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चार लाख ग्यारह हजार छह सौ चौंतीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख निन्यानवे हजार चार सौ उनसठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव नौ छह फीसदी यानी दो करोड़ चौरानवे लाख अट्ठासी हजार नौ सौ अठारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव सात दो फीसदी यानी पाँच लाख तेईस हजार दो सौ संतावन हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की तैंतीस करोड़ संतावन लाख सोलह हजार उन्नीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से सत्ताईस लाख साठ हजार तीन सौ पैंतालीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।